भारचोड़ यात्रा के सो दिन हो गए हैं कन्या कुमारी से अब हम राजिस्तान से निकल रहे हैं बहुत अच्छा एक्स्पीरियंस रहा है जब शुरू किया तो प्रेस के हमारे मित्रों ने कहा था कि देखो ये साउथ में सुक्सेस रहेगी मगर जब साउथ से निकलेंगे तो सुक्सेस नहीं होगी फिर महराष्टा में कहा कि हां महराष्टा में सुक्सेस हो गई मगर हिंदी बेल्ट में सुक्सेस नहीं होगी और फिर हिंदी बेल्ट में जब हम आए कहा अच्छा मध्य प्रिदेश में सुक्सेस हो गई बट अब राजिस्तान में फैक्शनलिजम है वहाँ पे सक्सेस नहीं होगी और आपने बहुत क्लिरली देखा कि राजिस्तान में बहुत लोग आए, लाखों लोग आए हमारे संगठर ने बहुत अच्छा एफेक्टिव काम किया और शायद सबसे अच्छा रिसेप्शन इस यात्रा का राजिस्तान में हुआ यात्रा के लक्ष तीन है सबसे जरूरी कि हम हिंदुस्तान को जोड़ना चाहते हैं जो नफरत, हिंसा और डर की राजनेती बीजेपी कर रही है आरेसेस कर रहे हैं, उसके खिलाफ हम खड़ा होना चाहते हैं ये मैसेज बहुत अच्छी तरह देश में गया है बहुत अच्छा रिसेप्शन हुआ है इस मैसेज का ये लोग सुनना चाहते हैं ये राजनेती करने का एक दूसरा तरीका है कॉंग्रेस का तरीका है गांदी जी का तरीका है दूसरे दो मैसेज़ेज हैं एक जो बेरोजगारी बढ़ती जा रही है उसके खिलाफ और दूसरा जो महंगाई और जो इंकम इनक्वालिटी हो रही है जो चुने हुए लोगों को बहुत सारा फाइदा मिल रहा है और हमारे जो किसान हैं मजदूर हैं छोटे दुकानदार हैं यह वह हैं उनका नुक्सान हो रहा है तो यह हमारे तीन मुद्द है